आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि convex surface of a thin concavo convex lens of glass refractive index 1.5 has a radius of curvature 20 centimeter. The concave surface has a radius of curvature 60 centimeter. The convex side is silvered and is placed on the horizontal surface as shown in figure. Where should a pin be placed on the axis so that its image is formed at the same, same place? ठीक है, यानी कि क्या है कि इस तरह का कोई आपको सिस्टम दिखाया गया है, इसकी एक सरफेस को क्या कर दिया गया है, सिल्वर कर दिया गया है, ठीक है, और आपको इसके एक्सिस पे बताना है पिन को कहाँ पे रखा जाए कि इसकी जो इमेज है वो इसी पिन पे बन जाए, ठीक है। तो देखो होगा क्या, कॉन्सेप्चुअली अगर डिस्कस करूं मैं, मान लेता हूं कि यहाँ से लेंस से इसको एक्स डिस्टेंस पे रख दिया गया है, तो क्या होगा, यहाँ से रेज निकलेंगी, ठीक है, पिन से रेज जो निकलेंगी वो पहले रिफ्रैक्शन होगा उनका इस सरफेस से, फिर रिफ्लेक्शन होगा और फिर वापस से रिफ्रैक्शन होगा, ठीक है। तो थ्री आ, बोल सकता हूं थ्री स्टेजेस या थ्री प्रोसेस बोलना इसको काफी ठीक रहेगा, थ्री प्रोसेस टेक प्लेस, ठीक है, three processes take place in this particular problem, ठीक है। इस प्रॉब्लम में क्या होगा, तीन प्रोसेस होंगे, वो तीन क्या क्या होंगे, पहला होगा रिफ्रैक्शन, ठीक है, फिर होगा रिफ्लेक्शन, ठीक है, और उसके बाद होगा फिर से रिफ्रैक्शन। और इन तीनों के बाद जो इमेज बनेगी वो कहां बनेगी, उसी पिन पे बनेगी, ठीक है। तो देखो हम क्या करते हैं, पहले कुछ डेटा जो गिवन है उसको लिख लेते हैं ना। तो डेटा क्या गिवन है कि refractive index दिया हुआ है ग्लास का 1.5, ठीक है, तो म्यू गिवन है 1.5, ठीक है। उसके बाद क्या दिया हुआ है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है कॉन्वेक्स सरफेस की, ठीक है, वो तो है 20 सेंटीमीटर और कॉन्केव सरफेस की है 60 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आर वन मान लेता हूँ कॉन्वेक्स सरफेस की रेडियस वो है 20 सेंटीमीटर और आर टू कितनी है 60 सेंटीमीटर, करेक्ट। अब क्या होगा, फर्स्ट जब मैं रिफ्रैक्शन यूज करूंगा पहली वाली सरफेस से, तो लिखूंगा mu two upon V minus mu one upon U is equals to mu two minus mu one upon R, यही लिखूंगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे आगे, म्यू टू क्या है अपना 1.5, v as it is minus mu one की वैल्यू 1 है, क्योंकि रिफ्रैक्शन कहाँ हो रहा है, बाहर का बाहर का refractive index क्या है, देखो यहाँ है एयर, ठीक है, ये है ग्लास, ठीक है, तो इसका 1.5 लिखूंगा और बाहर का क्या होगा, बाहर का होगा अपना जिस मीडियम में ये सिस्टम रखा हुआ है वो है एयर, तो 1 हो गया। U कितना है, u है अपना माइनस एक्स, ठीक है, जिधर जाए काम की रेज वहां पॉजिटिव, यानी कि यहाँ पे इस साइड में पॉजिटिव चलूँगा और इस साइड में नेगेटिव, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव और इधर पॉजिटिव, ठीक है। इज इक्वल्स टू हो जाएगा अपना mu two minus mu one, यानी कि zero point five upon R. R कितना है देखो भाई, रेडियस इसका सिक्सटी, यानी कि माइनस सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से मैं लिख सकता हूँ one twenty into one point five x plus v is equals to minus v x, ठीक है, ये इक्वेशन बन जाएगी, यानी कि अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। मैं यहाँ से v की वैल्यू निकाल लेता हूँ x की फॉर्मेट में। V की वैल्यू क्या आएगी x की फॉर्मेट में, यहाँ से v की वैल्यू आ जाएगी आपके पास minus one eighty x upon one twenty plus x, ठीक है। ये होगी फर्स्ट इमेज। फर्स्ट इमेज का मतलब क्या है कि रिफ्रैक्शन के बाद जो इमेज आ रही है, फर्स्ट वाली सरफेस से बात कर रहा हूं मैं, पहली वाली सरफेस से रिफ्रैक्शन के बाद जो इमेज आएगी उसकी पोजीशन क्या होगी, उसकी पोजीशन होगी ये minus one eighty x upon one twenty plus x. अब ये पोजीशन जो आई है इमेज की पहले रिफ्रैक्शन के बाद, ये दूसरे वाले सरफेस के लिए जो रिफ्लेक्शन वाली सरफेस है इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, ठीक है। तो दूसरी वाली सरफेस से अगर मुझे क्या करना है, रिफ्लेक्शन करना है, तो मैं क्या लिखूँगा, तो मैं लिखूँगा कि one upon v plus one upon u is equal to one upon f. भाई यही होता है रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला, ठीक है। मिरर फॉर्मूला भी बोलते हैं। नीचे वाली सरफेस को सिल्वर कर दिया, यानी कि वो मिरर की तरह काम करेगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे v की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है तो लिखूँगा वन अपॉन we, ठीक है, और यहाँ से आ जाएगा one upon f minus one upon u, यही आ जाएगा, ठीक है। अब f की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो इसकी रेडियस है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, तो f होता है minus R by two concave lens, concave mirror के लिए। concave मिरर की फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव होती है, तो अगर ये ट्वेंटी है तो इसकी फोकल लेंथ हो जाएगी माइनस टेन, ठीक है। तो लिखूँगा मैं यहाँ से one upon minus ten minus of one upon one eighty x into one twenty plus x, ठीक है, और वो भी किसका, माइनस का, यानी कि माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये आ गई अपनी वैल्यू वन अपॉन वी की, ठीक है। तो वन अपॉन वी वन बोल देता हूँ इसको, ठीक है, जो मिरर से इमेज बन रही है उसकी बात कर रहा हूँ, तो वी वन बोल देता हूँ इसको, ठीक है। तो वी वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से वी वन की वैल्यू अगर मैं निकालूँगा इसको सॉल्व करके, तो it will become one eighty x upon one twenty minus seventeen x, ठीक है। ये आ जाएगी आपकी मिरर से रिफ्लेक्शन के बाद इमेज की पोजीशन। अब ये जो इमेज आई है रिफ्लेक्शन के बाद, ठीक है, ये अगेन इस वाली सरफेस के लिए, इस वाली सरफेस के लिए किसका काम करेगी, ये काम करेगी ऑब्जेक्ट का, ठीक है। क्योंकि पहले क्या हो रहा है रेज का, मैंने बताया आपको तीन प्रोसेस होंगे, refraction, reflection, then again refraction. पहले रिफ्लेक्शन से जो इमेज आएगी वो इस वाली सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, फिर इस वाली सरफेस से जो रिफ्लेक्शन होगा और जो इमेज आएगी वो इस वाली सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी। तो अभी ऑब्जेक्ट क्या बन गया है मेरा, ऑब्जेक्ट बन गया है इतनी दूरी पर, ठीक है, इतनी दूरी पर बन गया। और इमेज कहाँ चाहिए मुझे? इमेज चाहिए उसी पॉइंट पे जहाँ पे पिन को रखा गया है। तो इसका मतलब इस वाले पॉइंट से अगर मैं बात करूँ तो इमेज की डिस्टेंस कितनी हो गई? माइनस एक्स। माइनस एक्स क्यों हो गई? देखो ऊपर जा रहा हूं ना तो ऊपर नेगेटिव है, मैंने लिया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। और इसकी रेडियस कितनी है? रेडियस हो जाएगी इसकी माइनस सिक्सटी, ठीक है, क्योंकि इसकी रेडियस मेजर करने के लिए मुझे इस पॉइंट से इस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा, इसकी रेडियस कहीं यहाँ होगी तो ये भी माइनस सिक्सटी होगी, ऊपर की तरफ नेगेटिव नीचे की तरफ पॉजिटिव, मैंने साइन कन्वेंशन में आपको समझा दिया, ठीक है। तो अगेन रिफ्रैक्शन का फॉर्मूला लगाता हूँ, तो थर्ड प्रोसीजर क्या आ, कैसे किस तरह से हैपन होगा, वो होगा mu two upon V minus mu one upon U is equals to mu two minus mu one upon R, इसी तरह से होगा। अब देखो भाई यहाँ से म्यू टू क्या है, यानी कि जिस मीडियम में उस मीडियम का refractive index जिसमें फाइनली रे जा रही है वो है अपना एयर, बाहर हवा है, तो वन अपॉन वी, वी क्या है, पोजीशन ऑफ इमेज, वो है माइनस एक्स, मैंने आपको समझा दिया किस तरह से माइनस एक्स लिखा है हमने, माइनस म्यू वन जिस मीडियम से आ रही है रे वो है ग्लास, यानी कि 1.5 डिवाइडेड बाय यू, यू कितना है, यू है अपना 180x 120 माइनस सेवनटीन एक्स, यही है, ठीक है, यू की वैल्यू रख दी, इज इक्वल्स टू आएगा अपने पास में mu two minus mu one upon R, यानी कि 0.5 माइनस का डिवाइडेड बाय माइनस का 60, ठीक है। Mu two minus mu one क्या हो गया भाई, वन माइनस वन पॉइंट फाइव, यानी कि माइनस पॉइंट फाइव आ गया, तो वो यहाँ पे पुट कर दिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ से अपने पास में सीधी सीधी x की वैल्यू आ जाएगी, क्या आ जाएगी x की वैल्यू, ये इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो it will become 120 plus 120 minus seventeen x is equals to minus x, ठीक है। तो सिक्सटीन एक्स जो आएगा वो किसके बराबर आएगा, 240 के, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई, 15 सेंटीमीटर, ठीक है, 15 सेंटीमीटर आ गई। मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, इसको आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, x की वैल्यू आ जाएगी 15 सेंटीमीटर। यानी कि x क्या था, x वो पोजीशन थी जहां पे इस ऑब्जेक्ट को अगर मैं रख दूं तो इसकी इमेज इसी पोजीशन पे बन जाएगी रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन के बाद। तो काफी अच्छा और लंबा एग्जाम्पल है और इसमें सारे फिनोमिनास को समझाया गया है कि रिफ्रैक्शन कैसे होता है, रिफ्लेक्शन कैसे होता है, अगेन रिफ्रैक्शन कैसे होता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।